Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any loss for such transactions. दोस्तों, हम जो भी अपडेट अब तक पहुंचाते हैं वो एजुकेशनल पर्पज से होती है, अदरवाइज ज़्यादा कुछ नहीं होती। हम किसी को भी बाय सेल करने की सलाह नहीं देते हैं, कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं देते हैं। मार्केट का सही तरीके से किस तरह से आप एनालिसिस कर सकते हो और एक अच्छे ट्रेडर बन सकते हो, इसकी जानकारी आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। हमारी जितनी भी सर्विसेज हैं टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो आज के इस, इस वीडियो में बात करेंगे btc के प्राइस के बारे में, btc के अपडेट करने की कोशिश करेंगे, साथ में डीएक्सवाई इंडेक्स को देखने की कोशिश करेंगे किस तरह से बिहेव कर रहा है, और साथ साथ यहाँ पर बात करेंगे बहुत ही ज़रूरी जो कि यहाँ पर cryptocurrency जो डेड कॉइन है उससे रिलेटेड बात करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ध्यान से देखना, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, होने वाला है। यहाँ पर अगर हम दोस्तों कॉइन मार्केट कैप पर आते हैं तो हम देखते हैं कि अगर यहाँ पर जैसे कि मार्केट कैप पर हम आते हैं तो हमें देखने को मिलता है Cryptos, टोटल Cryptos जो है बाईस हज़ार दो सौ इकतीस है, और वहीं पर अगर हम कॉइन गीको पर जाते हैं तो यहाँ पर हमें बारह हज़ार सात सौ एक cryptocurrency यानी कॉइन्स देखने को मिलते हैं। तो कहने का मतलब ये एक बड़ा फ़र्क है यहाँ पर, और काफ़ी कुछ डेटा यहाँ पर मिलता जुलता नहीं है। जैसे एक्सचेंजेस की बात करोगे तो फाइव थर्टी फोर एक्सचेंजेस यहाँ पर देखने को मिलते हैं सीएमसी पर, और उसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी नाइन एक्सचेंज यानी छः सौ उनतीस एक्सचेंज यहाँ पर देखने को मिलते हैं कॉइन गीको डॉट कॉम पर। तो यहाँ पर कॉइन गीको डॉट कॉम का एक आर्टिकल है, उस पर बात करेंगे तो उससे पहले यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस की अपडेट कर लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पर डी एक्स वाई इंडेक्स को पहले देखते हैं तो डी एक्स वाई इंडेक्स एक मजबूत जो एक रेजिस्टेंस एरिया यहाँ पर रिएक्ट कर रहा था इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर, जिसको तोड़कर डी एक्स वाई इंडेक्स ऊपर गया था। गिरने के बाद डी एक्स वाई इंडेक्स उस पर ही सपोर्ट ले रहा है। तो ये एक मेजर सपोर्ट मैंने पहले भी आपको बताया था। और यहाँ पर ये वीकली चार्ट है, काफ़ी हफ्ते से यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, यहाँ से थोड़ा सा बाउंस बैक हुआ था लेकिन वापस इस पर ही सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो ये एरिया जब तक ब्रेक नहीं होगा जब तक यहाँ पर मार्केट में तेज़ी देखने को नहीं मिलेगी, और ये मजबूत सपोर्ट का भी आ, काम कर सकता है यहाँ पर डी एक्स वाई इंडेक्स के लिए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं तो B T C U S D की। तो यहाँ पर B T C U S D के चार्ट को अगर वीकली चार्ट पर हम देखते हैं तो इस तरीके से प्राइस एक पैटर्न के अंदर है, यहाँ पर आप क्लियर कर देख सकते देख सकते हो, और इसको एक फॉलिंग वेज भी बोल सकते हैं। और अगर हम इसको फोर आवर्स के चार्ट पर देखते हैं तो जिस तरीके से मैंने कुछ एक दो दिन पहले के वीडियो में आपको एक अपडेट दी थी कि मार्केट एक तरीके की यहाँ पर साइडवेज कंडीशन में फंसी है, तो आपने देखा कि यहाँ साइडवेज कंडीशन का ब्रेकआउट आया और मार्केट ऊपर निकल गई। और ये रेजिस्टेंस एरिया हमने दिया था सत्रह हज़ार तीन सौ का, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो लगभग सत्रह हज़ार दो सौ इक्यावन तक प्राइस हमें देखने को मिला। तो थोड़ा बहुत और ऊपर की तरफ जा सकता है, सत्रह हज़ार पाँच सौ तक जा सकता है। उसके बाद भी मार्केट इस पैटर्न के अंदर ही रहेगी जो यहाँ पर मैंने वीकली चार्ट पर आपको दिखाने की कोशिश की है। तो अभी फ़िलहाल जब तक हम इस पैटर्न के अंदर हैं तो यहाँ पर इसी तरीके से जिगजैग कंडीशन, छोटे छोटे मूव यहाँ पर लगते रहेंगे। और दूसरी चीज़ यहाँ पर एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा कि बारह जनवरी को यहाँ पर जो डेटा आने वाला है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको रिमाइंड किया था, अभी एक बार फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ कि दिसंबर दो दिसंबर का डेटा जनवरी बारह दो हज़ार तेईस को आना है और यहाँ पर इन्फ्लेशन नंबर आने हैं यहाँ पर यूएस के, और साथ साथ यहाँ पर इंडिया के इन्फ्लेशन नंबर भी इसी डेट को यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे।
अब यहाँ पर हम देखते हैं दोस्तों btc के चार्ट को यहाँ पर हमने देख लिया और उसके अलावा यहाँ पर हम S P X S N P five hundred के चार्ट को अगर लेते हैं तो एक यहाँ पर बुल फ्लैग टाइप की कंडीशन यहाँ पर क्रिएट है। मार्केट कुछ इस तरह से नीचे नीचे रिएक्ट कर रही है और जो यहाँ पर पैटर्न मैंने क्रिएट किया मार्केट उसके अंदर ही रिएक्ट कर रही है। आप देखोगे तो रेजिस्टेंस एरिया से ये इसको डाउन, यहाँ से ये डाउन हुआ और थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है तो इसको फोर आवर्स पर जब देखोगे तो इस तरह का मूवमेंट करने के बाद ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके प्राइस नीचे आया। तो अगर हम देखेंगे तो एक बियर फ्लैग कुछ जैसा देखने को यहाँ पर मिलेगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि ये फोर आवर्स के चार्ट पर एस पी फाइव हंड्रेड इस जब तक ये जिगजैग कंडीशन यहाँ पर कर रहा है, यानी एक साइडवेज कंडीशन को मूव कर रहा है, एक बियर फ्लैग के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर ये ब्लैक बियर फ्लैग का ब्रेकडाउन नीचे होता तो हम नीचे के साइड भी जा सकते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि वीकली चार्ट पर इस तरह से एक बड़ा यहाँ पर बुल फ्लैग क्रिएट है, लेकिन अभी प्राइस इसके अंदर ही रिएक्ट कर रहा है। आप देखोगे तो प्राइस कुछ इस तरह से चलने के बाद यहाँ पर आप देखोगे रेजिस्टेंस एरिया हिट हुआ, अब थोड़ा सा ऊपर, तो इस तरह से रिएक्ट कर सकता है। तो उसके अलावा यहाँ पर हम जब इसको देखते हैं तो S P five hundred S N P five hundred और bitcoin करीब करीब यहाँ पर एक जैसा चलने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम B T C U S D के चार्ट को भी देखते हैं तो पैटर्न के अंदर ही है और उसी तरीके से रिएक्ट करने की कोशिश कर रहा है। अगर इसके प्राइस में S N P five hundred के प्राइस में ग्रोथ लगती दिखती है तो bitcoin में भी हमें यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिलती है। अब यहाँ पर जो सबसे टॉपिक ज़रूरी है जिस जो जिस लिए मैंने वीडियो अपलोड किया है, यहाँ पर प्राइस के अपडेट तो वगैरह हो गई और btc में फिर एक बार बता देता हूँ, जब तक कि देखो लॉन्ग टर्म चार्ट पर जब तक कि इसके बाहर प्राइस नहीं आएगा, यानी कि ये एरिया जो लगभग बीस हज़ार का एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस जो यहाँ पर साइकोलॉजिकल सपोर्ट बना था वो यहाँ पर साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस बना हुआ है बीस हज़ार के ऊपर, इसको तोड़ कर जाए कुछ इस तरह से, जब तक मार्केट में कुछ होने वाला नहीं है, बाकी प्राइस की अपडेट तो आपको बहुत मिलती रहेंगी, तो इस तरह से रिएक्ट कर सकते हैं। अब बहुत ज़रूरी बात करते हैं कि cryptocurrency तो बहुत है और यहाँ पर काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि सर कुछ नए नए कॉइन्स के नाम लेते हैं, crypto के नाम लेते हैं, जो, जिसको मैंने भी आज तक नहीं सुना वो उन, उन crypto का नाम लेते हैं कमेंट बॉक्स में और पूछने की कोशिश करते हैं सर इसका एनालिसिस कर दीजिए, तो उसका एनालिसिस वगैरह कुछ होता नहीं है। यहाँ पर रियलिटी दिखाने की कोशिश करूँगा तो वीडियो को ध्यान से देखना। यहाँ पर दोस्तों कॉइन गीको की तरफ से ये आर्टिकल है, अगर हम देखेंगे तो dead coins how many cryptocurrencies have failed. यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो 29 नवंबर 2022 का ये आर्टिकल है और यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो आप देख सकते हो कि more than three three thousand cryptocurrencies that listed on CoinGecko in two thousand twenty one have failed. यहाँ पर ये जो एक कैंडल आपको दिख रही है 2021 की कैंडल है जिसमें 3322 cryptocurrency यहाँ पर crypto फेल होती दिखी। यहाँ पर अगर दो, 2014 में देखते हैं तो 19, 2015 में 11, 2016 में 18 और 2017 में 208, 2018 में 712, 2019 में 807, 2020 में 1320 और 2021 का जो साल था वो cryptocurrency मार्केट के लिए बुल रन का, बुल रन का टाइम था। उस वक्त नई नई cryptocurrency और मीम कॉइन का एक हाइप चला, आए लोगों ने उसको बाई किया, फिर वो फेल हो गए, किसी ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। अभी भी मैं लोगों को देखता हूँ कि काफ़ी लोग ऐसे हैं जो नई नई crypto आती है उसके वाइट पेपर उन्होंने पढ़ लिया और वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर दिया, या पूछने की कोशिश की अपने इन्फ्लुएंसर से कि यहाँ पर इसका क्या। और मैंने काफ़ी यूट्यूब पर वीडियोस भी देखे हैं जो मतलब जो प्रोजेक्ट में कुछ दम ही नहीं है, आगे चलकर वो फेल ही होना है, उसको भी यहाँ पर लोग बताते दिखते हैं, उसकी अच्छाई बताते दिखते हैं कि देखो ये बोला है, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है मेरे भाई। देखो यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप किसी भी नई crypto को कंपेयर करने की कोशिश करते हो bitcoin या एथेरियम से, तो वो कभी नहीं हो सकता। आप शिबा इनू को भी अगर लोगे तो वो भी मीम कॉइन ही बोला जाएगा, आगे भी उसको मीम कॉइन ही बोला जाएगा। उसका काफ़ी हाइप बना, लोगों ने उसमें मतलब बिल्कुल ना के बराबर इन्वेस्टमेंट किया था, बहुत थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट किया था, उनकी कैपिटल बहुत ज़्यादा हो गई। काफ़ी लोगों ने अच्छी खासी कैपिटल उसमें इन्वेस्ट की और उनकी कैपिटल आधी से भी कम हो गई। तो ये मेरे भाई यहाँ पर ये समझना हमें होता है कि मैं एक डिटेल सा वीडियो बनाकर देने की कोशिश करूँगा, उसमें कुछ ऐसा दिखाने की कोशिश करूँगा जहाँ पर आपको समझ में आएगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। और मार्केट कैपिटलाइजेशन के आधार पर इतनी cryptocurrency है और उसमें किसमें मतलब कितना मामला किसका सही रहेगा, क्या गलत है क्या नहीं। फिलहाल यहाँ पर ये कॉइन गीको का आर्टिकल है, यहाँ पर हम देखेंगे तो 3000 से भी ज़्यादा crypto 2021 में फेल हो गई, 2020 में नंबर 1320 था जो यहाँ पर बढ़कर लगभग ढाई गुना हो गया। ठीक है, यहाँ पर अगर हम 2022 की बात करते हैं तो 2022 में भी नौ सौ इक्यावन crypto, हालांकि मार्केट का डाउन ट्रेंड है, 2022 पूरी पूरी तरीके से यहाँ पर डाउनवर्ड मूवमेंट करता हुआ दिखा। तो इसमें इतनी ज़्यादा crypto आई भी नहीं, नहीं क्योंकि यहाँ पर जो न, जो नए नए crypto आती है तो उसके जो फाउंडर वगैरह हैं वो भी मार्केट को देखकर ही काम करते हैं। 2021-2020 में एक हाइप था मार्केट में, अगर आप देखोगे 2019 में 807 crypto थी जो मार्केट में फेल हुई थी, वही 2020 में बढ़कर 1320 हो गई, यानी नंबर लगभग लगभग डबल से कुछ कम। ठीक है, वहीं पर 2021 में देखो तो ढाई गुना इसकी क्वांटिटी बढ़ गई, 3322। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर 2022 में एकदम से नीचे नौ सौ इक्यावन। लेकिन यहाँ पर ये चार्ट देखकर आपको समझ में आ रहा है ना कि मार्केट में लगातार जो crypto आ रही है नई नई फेल हो रही है, आ रही है नई नई फेल हो रही है, तो इस पर आपको नहीं ध्यान देना मेरे भाई। मैं फिर बोलता हूँ कि अगर आपके पास एक हज़ार रुपये हैं, आपको कुछ कुछ खरीदना तो कोई अच्छी चीज़ खरीदने की कोशिश करो, stock market में चले जाओ, वहाँ पर अच्छे स्टॉक्स खरीदने की कोशिश करो। इन्वेस्टमेंट ही तो करना है, crypto में करो या स्टॉक में करो, हमें बस हमारे पास छोटी कैपिटल है तो हम उस छोटी कैपिटल को हमें बचाना है, बढ़ाना है, ना कि घटाना है। इस चीज़ का ध्यान रखो। यहाँ पर ये पूरा आर्टिकल आप आकर पढ़ सकते हो, आप देखोगे तो यहाँ पर पूरा डिटेल्स इन्होंने देने की कोशिश की है। तो लगभग यहाँ पर बस वही बात है कि जैसे कि यहाँ पर इन्होंने इसको डिस्क्राइब किस तरह से किया है। तो अगर हम देखेंगे crypto currencies do not reflect any trade activity within last two months. काफ़ी crypto के चार्ट आपको देखने को मिलेंगे जिसमें कोई ट्रेड एक्टिविटी नहीं है, वॉल्यूम ही नहीं है उसमें। तो यहाँ पर इस तरीके की चीज़ों को बाकी और भी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, तो इसको आप आकर यहाँ पर पढ़ सकते हो। लेकिन यहाँ पर मॉरल ऑफ द स्टोरी बस यही है कि थोड़ा कहने का मतलब यही है कि अगर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने निकले हो या जो भी आपको stock market में या crypto में कहीं पर भी जाओ तो वहाँ पर जैसे कोई स्टॉक को भी अगर आप बाई कर रहे हो तो वहाँ पर उसकी भी छानबीन अच्छे से कर लो। छोटा स्टॉक होता है, कल को बड़ा हो जाता है, लेकिन वो होता है धीरे धीरे, लेकिन उसका फंडामेंटल मजबूत होनी चाहिए। यहाँ पर बस क्या है कि कोई मीम कॉइन आया, आपको लगा कि बस यही करोड़पति बना देगा, चार लोगों ने आपको बता दिया कि ये करोड़पति बना देगा, आपने उसमें उठा के इन्वेस्टमेंट कर दिया बगैर सोचे समझे। पता चला कि आपने जो भी इन्वेस्ट किया था, थोड़ा या ज़्यादा जो भी किया था, वो फेल होने के बाद, फेल होने का मतलब तो यही होता है कि आपकी कैपिटल ज़ीरो। तो अपनी कैपिटल को ज़ीरो ना करो मेरे भाई, यहाँ पर गैम्बलिंग मत करो। यही सारी चीज़ें देखकर यहाँ पर गवर्नमेंट ने भी इसको गैम्बलिंग की श्रेणी में ही crypto को डाल दिया।
और अगर सच पूछो तो यहाँ पर काफ़ी लोग जिनको गैम्बलिंग ही करते हैं कि मतलब अगर जैसे हमने किसी कॉइन crypto को बाई किया, अब हमें तो कुछ मालूम नहीं था, हमने बाई कर लिया, हमने दूसरे को बताया, उसने बाई कर लिया, तो ये क्या है, अगर कोई चीज़ आप बगैर सोचे समझे कर रहे हो तो वो गैम्बलिंग में ही आएगा। जिस चीज़ की आपको नॉलेज होगी आप वो करोगे तो वो गैम्बलिंग में नहीं आएगा। तो गैम्बलिंग मत करो, यहाँ पर आप या तो ट्रेडिंग करो या इन्वेस्टमेंट करो। और यहाँ पर सबसे पहले अपने माइंड को मेकअप करो कि आपको करना क्या है, ट्रेडिंग करनी है कि इन्वेस्टमेंट करना है। और मेरा यहाँ पर मैं चलते चलते बस एक एडवाइस आपको ये दूंगा कि लंबी रेस के जो घोड़े होते हैं वही सॉलिड होते हैं। यहाँ पर कैसे होते हैं कि अगर आप देखोगे, जैसे कि अगर bitcoin को देखते हो या इथेरियम के चार्ट को देखते हो तो आपको दिखेगा कि बस लॉन्ग टर्म में bitcoin ऊपर जा रहा है, लेकिन शॉर्ट टर्म में अगर बीच बीच में आपने 2022 में आपको लग रहा है cryptocurrency मार्केट ख़राब है, तो उसी तरीके से stock market में आप देखते हो निफ्टी को, तो निफ्टी क्या दिखाई पड़ रहा है कि लॉन्ग टर्म में बस ऊपर ही ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर कहने का मतलब मेरे भाई ये है कि ये जो चीज़ों को समझो कि आप एक अच्छी स्क्रिप्ट उठा लो, अच्छा जैसे stock market में आप ट्रेडिंग करते हो, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या crypto में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, तो यहाँ पर जानकारी इकट्ठी करने की कोशिश करो। यहाँ पर आप समझो चीज़ों को कि कौन सा स्टॉक बेहतर है, कौन सी crypto बेहतर है, और उसके बाद वहाँ पर छोटा अमाउंट वहाँ पर इन्वेस्टमेंट आप अगर करते हो तो इन्वेस्टमेंट ही आपको आगे ले जा सकता है। ट्रेडिंग में आपको रोज़ का टेंशन भी हो सकता है, बहुत से लोग स्विंग ट्रेड करते हैं, लेकिन साथ साथ वो इन्वेस्टमेंट का एक वैल्यू अलग रखते हैं और उस, उस वैल्यू से वो इन्वेस्टमेंट ही करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। बाकी खाली वक्त में वो ट्रेडिंग वगैरह करते हैं। और इंट्राडे ट्रेडिंग या Day trading या जिस तरीके से crypto में फ्यूचर ट्रेडिंग, फ्यूचर ट्रेडिंग होती है, तो काफ़ी बार मैंने बोला कि अगर आपको जानकारी नहीं है ट्रेडिंग की तो फ्यूचर ट्रेडिंग में बिल्कुल हाथ मत डालना। इसीलिए बार बार आपको प्रेशराइज करता हूँ, मैं बार बार यही बताता हूँ कि crypto यहाँ पर पहले ट्रेडिंग सीखो, पहले चीज़ों को समझो, चार्ट को पढ़ना सीखो, क्या पैटर्न्स होते हैं, किस तरीके से वर्क करती है मार्केट, इस तरीके की चीज़ों को समझो। उसके बाद यहाँ पर कुछ करने की कोशिश करोगे तो रिजल्ट अच्छे आएंगे। बगैर सोचे समझे और कुछ करने की कोशिश करोगे तो फिर रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि अपडेट काफ़ी हेल्पफुल रही होगी और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, क्योंकि काफ़ी लोगों को नॉलेज नहीं है और ये इस तरीके की चीज़ें बताई भी बहुत कम जाती हैं। तो उसके बाद आपको ये शेयर करोगे तो उनको भी समझ में आएगा, वो किसी और को शेयर करेंगे, तो इस तरीके से कम्युनिटी की हेल्प होगी। इन्वेस्टर हैं हम, stock market में ट्रेड करें, इन्वेस्टमेंट करें या crypto में इन्वेस्टमेंट करें, तो यहाँ पर हमें सारी चीज़ों की नॉलेज होना ज़रूरी है। नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ किसी नई अपडेट के साथ, जब तक के लिए मुझको इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।